हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। तो आज हम बात करने वाले हैं Science के Super डोज के पार्ट टू के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन देखा था जिसमें फिफ्टी एमसीक्यू ऑलरेडी मैंने आपको कवर कराया था, और आने वाले बिहार एसआई प्री और मेंस दोनों के लिए ये हेल्पफुल होगा। सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उसी तरह से ये बिहार पुलिस के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का संग्रह है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और बताइए कि आप कितना स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि Science की तैयारी आपकी कैसी चल रही है तो आपके लिए सेफ स्कोर यहाँ पे दिया जा रहा है थर्टी एट मार्क्स। फिफ्टी क्वेश्चंस में से थर्टी एट सही कीजिए और आपको पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। वीडियो अच्छी लगे, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर लीजिए। तो शुरू करते हैं धमाकेदार प्रश्नों के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? बताइए कि पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाता है एंडरसन। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। चलिए यहाँ से जुड़ी कुछ पॉइंट्स पे हम देख लेते हैं। जैसे देखिए, पोजिट्रॉन या फिर पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन परमाणु में पाया जाने वाला एक मौलिक कण है या धन आवेश युक्त इलेक्ट्रॉन होता है। इसके गुण इलेक्ट्रॉन के समान ही होते हैं, किंतु दोनों में अंतर यह है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऋण आवेश युक्त कण होता है, जबकि जो पॉजिट्रॉन होता है वो धन आवेश युक्त कण होता है और इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के समान होता है। इसके खोजकर्ता कौन थे? कार्ल डेविड एंडरसन ने, और उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में इसकी खोज की गई थी। ठीक है ना। चलिए सेकंड क्वेश्चन बनता है कि किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें आइसोटोप यानी कि समस्थानिक, और समस्थानिक में क्या होता है कि प्रोटॉनों की जो संख्या होती है समान होती है, परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है, इसलिए हम यहाँ पे ऑप्शन बी को टिक करेंगे। वीडियो को आराम से लास्ट तक देखिए और आपको पता चलेगा कि आपने Science को कितने अच्छे से पढ़ रखा है। थर्ड क्वेश्चन ये कि निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसने डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया? सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया और वो कौन थे? आर्थर कॉर्नबर्ग। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। चिकनगुनिया होता है, चिकनगुनिया होता है तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि रोगजनक जन्य रोग। ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। और मैं आपको यहाँ पे बता दूं, देखिए ध्यान दीजिएगा कि यह मानव में एडिस मच्छर के काटने से प्रवेश करता है और ये एक विषाणु ठीक उसी लक्षण जैस वाली बीमारी पैदा करता है जिस प्रकार की जो स्थिति डेंगू के रोग में उत्पन्न होती है। ठीक है ना। डेंगू जो होता है वही वायरस के कारण ही होता है, चिकनगुनिया भी वायरस के कारण ही होता है, लेकिन ध्यान रखिएगा जो मलेरिया होता है वो प्रोटोजोआ के कारण होता है। तो ये कभी-कभी क्वेश्चंस पूछा जाता है और इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन की पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? जो पीडियाट्रिक्स है ये किसके अध्ययन से संबंधित है? तो पीडियाट्रिक्स में शिशु रोग का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन सी को टिक करेंगे। ईसीजी किस रोग का पता लगाने हेतु प्रयुक्त किया जाता है? ईसीजी सबसे पहले तो फुल फॉर्म बताइए कि ईसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है। जल्दी से नीचे कमेंट कीजिए ईसीजी का फुल फॉर्म क्या है।
तो मैं आपको बता दूं कि ईसीजी किस रोग का पता लगाने हेतु प्रयुक्त किया जाता है? ईसीजी यानी कि हृदय, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। चलिए उम्मीद करता हूं कि आपने ईसीजी का फुल फॉर्म बता दिया होगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि ईसीजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इसको ईसीजी या फिर ईकेजी भी कहा जाता है, ठीक है ना। और यहाँ पे पढ़ सकते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम त्वचा के विद्युत चालकों से एक नियत समय के लिए हृदय की वैद्युत गतिविधि को बाहर से रिकॉर्ड किए जाने का एक परवाक्षीय व्याख्या है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। देखिए नेक्स्ट वन क्या है कि प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है? प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा सी ओ प्लस एन टू, यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस के मिश्रण को प्रोड्यूसर गैस कहा जाता है। नेक्स्ट वन की एक रासायनिक पदार्थ जो रक्त का थक्का बनाता है, रक्त का थक्का बनाता है। और आपको पता है कि रक्त का थक्का बनाने के लिए विटामिन के की आवश्यकता होती है, और विटामिन के का अगर रासायनिक नाम की बात करें तो फिलोक्विनोन्स, यहाँ पे ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे जो कि विटामिन के का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि इंडोल थ्री एसिटिक अम्ल एक कार्बनिक यौगिक है, यह किसका वर्गीकरण है? तो इंडोल थ्री एसिटिक अम्ल एक कार्बनिक यौगिक है, यह किसका वर्गीकरण है? तो ये ऑक्सीन का वर्गीकरण है। ध्यान रखिएगा ऑक्सीन क्या होता है, तो ऑक्सीन एक प्रकार का पौधा हार्मोन होता है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन की कंप्यूटर आंकड़ों में अशुद्धि को क्या कहते हैं? कंप्यूटर आंकड़ों में अशुद्धि को क्या कहते हैं? अशुद्धियों को बग के नाम के जाना जाता है, बग, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा किस शब्द से हुई है? बॉटनी जो शब्द है किस भाषा के शब्द से हुई है? तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही होगा ग्रीक, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा ग्रीक। नेक्स्ट वन की निम्नलिखित में से मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथि वाहिनी विहीन है? कौन सी ग्रंथि वाहिनी विहीन है? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो, क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस और इस वीडियो के लाइक का टारगेट मैं रखता हूँ 600 लाइक्स का, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग कर दोगे, ठीक है, 600 लाइक्स ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे अच्छा लगे। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है अंतःस्रावी ग्रंथि, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन क्या है कि सूत्रकणिका या फिर माइटोकॉन्ड्रिया, तो ध्यान रखेंगे सूत्रकणिका को ही माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से किसका केंद्र होती है? तो सूत्रकणिका या फिर माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो किसका केंद्र होता है? तो कोशिकीय श्वसन, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, कोशिकीय श्वसन। नेक्स्ट वन की आर्कियो आर्कियोपटेरिस किन वर्गों के प्राणियों के बीच योजक कड़ी है? आर्कियोप्टेरिक्स जो है वो किन वर्गों के प्राणियों के बीच योजक कड़ी है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आर्कियोप्टेरिक्स की बात करें तो सरीसृप और पक्षी यानी कि रेप्टाइल्स और बर्ड्स यहाँ पे कह सकते हैं, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे।
नेक्स्ट वन देखिए क्या है कि जब हम बकरी या फिर भेड़ का मांस खाते हैं तब हम क्या होंगे? जब हम बकरी या फिर भेड़ का मांस खाते हैं तब हम क्या होंगे? तो हम कह सकते हैं कि हम जो होंगे वो द्वितीय उपभोक्ता होंगे। द्वितीय उपभोक्ता क्यों? क्योंकि जो भेड़ बकरी हो गई वो प्राथमिक उपभोक्ता बनेंगी, क्योंकि उत्पादक के अगर हम रूप में देखें उत्पादक, तो उत्पादक में क्या आएगा? हरे पेड़ पौधे। हरे पेड़ पौधे को कौन खाता है? तो प्राथमिक उपभोक्ता, यानी कि अगर बकरी को ले लें तो हरे पेड़ पौधे को वो बकरी खा लेगी, तो ये प्राथमिक उपभोक्ता बनी। और प्राथमिक उपभोक्ता को हम लोगों ने, इंसानों ने अगर खाया तो ये हो गए द्वितीय उपभोक्ता, इस तरह से। इसलिए ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? पदार्थ के संवेग तथा वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? इसको हम थोड़ा सा लॉजिकली समझते हैं। देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर हम यहाँ पे देखें P यानी कि मोमेंटस बराबर क्या होता है, P बराबर हम कह सकते हैं कि m गुने v, ठीक है, मास गुने वेलोसिटी। अब हमें से पूछा क्या जा रहा है कि संवेग और वेग के गुणनफल, यानी कि अगर मैं संवेग को यहीं रखूं और वेग को इसके नीचे ला दूं, इसका अनुपात, सॉरी इसका अनुपात है, तो वेग, संवेग और वेग का अनुपात बराबर क्या निकलेगा? मास, यानी कि करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? द्रव्यमान, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अच्छा, कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछा सकता है कि जो यहाँ पे संवेग आप देख रहे हैं, संवेग का बताइए कि इसका जो एसआई यूनिट होगा वो क्या होगा। तो एम के लिए हम क्या लिख सकते हैं, केजी हो जाता है, और वेलोसिटी के लिए मीटर प्रति सेकंड। तो ये ध्यान रखेंगे कि संवेग का एसआई मात्रक केजी मीटर प्रति सेकंड, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा, जब प्रकाश की गति विरल माध्यम से सघन माध्यम में अगर प्रवेश करेगी तो वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें कांच, ठीक है, कांच अगर हम कांच में प्रवेश करेगा तो वो न्यूनतम हो जाएगा, इसलिए हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से किस धातु को चाकू द्वारा आसानी से काटा नहीं जा सकता है। ध्यान दीजिएगा, नहीं काटा जा सकता है, चाकू से आसानी से नहीं काटा जा सकता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें नहीं काटा जा सकता है तो ऑप्शन हम किसे टिक करेंगे, एल्युमिनियम। एल्युमिनियम को नहीं काटा जा सकता है, जबकि पोटेशियम, सोडियम, लिथियम ये तीनों को तीनों आसानी से काटा जा सकता है। तो ऑप्शन हमसे पूछा क्या गया था कि लिथियम कौन नहीं काटा सकता है, एल्युमिनियम को टिक करेंगे केवल और केवल तीन। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वन है कि निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत धनात्मक है। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चंस में सर्वाधिक विद्युत धनात्मक पूछा जा रहा है और मोस्टली लोग यहाँ पे क्वेश्चंस को गलती करेंगे ये ऑप्शन सी को टिक करके फ्लोरीन, क्योंकि फ्लोरीन जो होता है सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक होता है, ऋणात्मक, लेकिन क्वेश्चंस में धनात्मक पूछा गया, यहाँ पे राइट आंसर होगा फ्रांसीसियम, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की आणविक कक्षा का अभिविन्यास किससे नियंत्रित होता है। बताइए कि आणविक कक्षा का अभिविन्यास किससे नियंत्रित होता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, चुंबकीय क्वांटम संख्या, option B will be correct answer.
नेक्स्ट वन है कि जैविक पर्यावरण में शामिल है। जैविक पर्यावरण में शामिल है तो ध्यान रखिएगा जैविक पर्यावरण में कह सकते हैं कि उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक, उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपरोक्त सभी यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट वन है कि अत्यधिक चारण का क्या परिणाम होगा? अत्यधिक चारण का परिणाम क्या होगा? अत्यधिक चारण से मृदा अपवर्धन हो सकता है, ऑप्शन बी सही आंसर है, मृदा अपवर्धन। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएं जिह्वा के किस भाग में होती है? ध्यान रखिएगा खट्टे स्वाद की बात की जा रही है, तो चलिए इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। अगर हम बात करें कि अगर ये देखिए, अगर मैं इसको जिह्वा समझूं, ठीक है, मनुष्य का जिह्वा समझूं, तो ये हमारा एक अग्रभाग होता है, ये हमारा पश्चिम भाग हुआ और ये हमारा जो कि पार्श्व साइड हुआ, ठीक है, दोनों तरफ पार्श्व हो गया। तो दोनों जब पार्श्व जो होते हैं वो खट्टे के लिए स्वाद की कलिकाएं होती है, खट्टे, ठीक है। उसी तरह से इधर भी खट्टा होगा, लेकिन जो स्टार्टिंग का होता है वो हम कह सकते हैं कि मीठे स्वाद के लिए होता है और पीछे का जो होता है वो तीखा होता है। दोनों साइड जो होता है वो खट्टे के लिए होता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि खट्टे स्वाद के लिए जो होगा वो पार्श्व होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। और अगला जो भाग होता है वो मीठे के लिए होता है और पिछला जो भाग होता है वो कह सकते हैं तीखे के लिए होता है, ध्यान रखिएगा। लसिका खाली स्थान से पचा हुआ तथा अवशेषित वसा का वहन करती है। अवशोषित वसा का वहन करती है, यहाँ पे क्या होगा सही आंसर? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी को टिक करेंगे, क्षुद्रांत। ध्यान रहेगा क्षुद्रांत का मतलब हो गया छोटी आंत, यानी लसिका जो है छोटी आंत से पचा हुआ तथा अवशोषित वसा का वहन करती है। नेक्स्ट वन क्या है कि N A two S O four में एस का ऑक्सीकरण अवस्था क्या है? और इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्री और मेंस दोनों में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखेंगे। इसका ऑक्सीकरण अवस्था अगर हम कैसे निकालते हैं, तो देखिए अगर मैं यहाँ पे बात करूँ N A two S O four, इसको मैं एक बार यहाँ पे लेता हूँ N A two S O four, तो ध्यान रखिएगा कि एन ए का जो हम कह सकते हैं कि इसका वैलेंसी कितना होता है, तो प्लस वन, और प्लस वन यहाँ पे दो लगाए तो यानी कि प्लस टू हो गया, प्लस टू इधर से, और ऑक्सीजन का माइनस टू होता है यानी कि चार लगाए तो ये दो से गुना करेंगे तो माइनस आठ, और हमें ये इक्वल करना होगा यानी कि माइनस आठ है और प्लस टू है, तो फिक्स है कि एस का जो होगा वो प्लस सिक्स होगा, यानी करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। ये दोनों तरफ प्लस माइनस मिलकर के ये जीरो के बराबर करना होता है, तो अगर माइनस आठ यहाँ पे हो जा रहा है और प्लस टू यहाँ पे, तो डेफिनेटली ये फिक्स है कि प्लस सिक्स होगा, तो right answer will be option A. Next question बनता है कि किलोवाट घंटा एक यूनिट है, बताइए कि किलोवाट घंटा किसका एक यूनिट है। तो ध्यान रखेंगे किलोवाट घंटा यूनिट होता है ऊर्जा का, और ये बहुत ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है और कई लोग इस क्वेश्चन में गलती करते हैं शक्ति को टिक करके, वाट देख करके वो शक्ति को टिक कर देते हैं, ऐसा गलती आप ना करें। किलोवाट घंटा ऊर्जा का मात्रक है। आपेक्षिक आर्द्रता को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? आपेक्षिक आर्द्रता को किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, आपेक्षिक आर्द्रता को प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है, option B will be correct answer. Next one के निम्नलिखित में से कौन सी परिघटना यह निर्णय लेने में सहायक होती है कि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है?
प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही पूछा था कि प्रकाश कौन सी तरंग है, तो अनुप्रस्थ तरंग होती है, ध्यान रखिएगा। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि कौन सी घटना यह निर्णय लेने में सहायक होती है, तो ध्रुवीकरण ऑलरेडी मैं आपको ये क्वेश्चन कई बार करा चुका हूँ। नेक्स्ट वन देखिए क्या कह रहा है कि प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है। तो प्रकाश वोल्टीय सेल क्या करता है कि सौर ऊर्जा का रूपांतरण किसमें करता है, तो ये विद्युत ऊर्जा में करता है। Option B will be correct answer, ठीक है, विद्युत ऊर्जा में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पौधे द्वारा जल को बाहर निकालने की क्रिया क्या कहलाती है। पौधों द्वारा जल को बाहर निकालने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम क्या कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन। Option B will be correct answer, वाष्पोत्सर्जन। Next question और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पादप कोशिका भित्ति निम्न में से बनी होती है। पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है बताइए, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। पादप कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, सेलुलोज की। नेक्स्ट क्वेश्चन की आर्द्र वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है, क्योंकि आर्द्र वायु में क्या होगा। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा बताइए। तो यहाँ पे सही आंसर होगा कि आर्द्र वायु में शुष्क वायु की तुलना में घनत्व कम होता है, इस वजह से ज़्यादा होता है। ऑप्शन बी को टिक करेंगे और यहाँ पे हम थोड़ा सा समझ भी लेते हैं। देखिए आर्द्र वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है, क्योंकि आर्द्र वायु का घनत्व शुष्क वायु की तुलना में कम होता है। हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि ध्वनि का वेग माध्यम के घनत्व के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अतः माध्यम का घनत्व कम होने पर ध्वनि का वेग अधिक होगा। तो ये पॉइंट ध्यान रखेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की किसी पिंड की उस गति को क्या कहते हैं जिसकी कुछ समय के अंतराल के बाद पुनरावृत्ति होती रहती है। तो ध्यान रखिएगा इस टाइप की गति को हम क्या कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो जो घड़ी है, मान लीजिए घड़ी है, घड़ी का जो सुई है वो क्या करता है, वो अपना निश्चित अंतराल पर वो अपने पुनरावृत्ति करता रहता है अपने टाइम पर, यानी कि ये तीन पे गया तो फिर फिक्स है कि कुछ समय के बाद फिर से तीन पे आएगा, यानी अपना ये गति करता रहता है और उसको हम लोग कहते हैं आवधिक गति, ठीक है, आवधिक गति कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है। न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है किसकी? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा, न्यूटन का पहला गति नियम कह सकते हैं किसकी होता है, तो जड़त्व का। ऑप्शन डी को टिक करेंगे, जड़त्व का। और एक चीज़ और भी याद रखिएगा कि न्यूटन की गति के पहले नियम से हमें क्या होता है कि बल की परिभाषा भी मिलती है, लेकिन कभी-कभी पूछा जाता है कि बल का परिभाषा तो पहले नियम से मिलता है, लेकिन बल का जो व्यंजक होता है एफ बराबर एम ए, ये कहाँ से मिलता है, तो न्यूटन के गति के दूसरे नियम से इसका व्यंजक प्राप्त होता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पृथ्वी के लिए कौन सा बल जिम्मेदार है? सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पृथ्वी के लिए कौन सा बल जिम्मेदार है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे, गुरुत्वाकर्षण बल। ठीक है, option D will be correct answer, गुरुत्वाकर्षण बल। ध्यान दीजिएगा, गुरुत्वाकर्षण बल आकर्षण बल है जो प्रत्येक दो वस्तुओं के बीच उनके द्रव्यमान के कारण लगता है, यानी जिन दो वस्तुओं में द्रव्यमान होगा उनके बीच प्रत्येक वस्तु के बीच गुरुत्वाकर्षण बल लगता है। ठीक है, और यहाँ पे फार्मूला भी होता है, ध्यान रखेंगे गुरुत्वाकर्षण बल का जो फार्मूला दिया गया था न्यूटन ने दिया था, सर्वात्रिक नियम आपको पता है, एफ बराबर G M one M two by R square, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और सबसे ज़्यादा इसमें पूछा क्या जाता है कि जी की वैल्यू बताइए, कैपिटल जी का जो वैल्यू होता है क्या होता है, six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति के जी स्क्वायर। इसका जो मात्रक होता है वो आपको याद रखना है, इसकी यूनिट बहुत बार पूछा जाता है, याद रखेंगे। ठीक है, जबकि स्मॉल जी की अगर हम बात करें कितना होता है, nine point eight metre per second square. ठीक है, nine point eight metre per second square. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की टेस्ला चुंबकीय का यूनिट है, बताइए टेस्ला जो किसकी यूनिट है? तो ध्यान रखेंगे जो टेस्ला होता है वो चुंबकीय क्षेत्र का यानी मैग्नेटिक फील्ड का यूनिट होता है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होती है, यानी कि जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है एक अदिश राशि है जिसका मात्रक टेस्ला या फिर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या फिर न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर होता है। तो तीन मात्रक हो सकते हैं, टेस्ला या फिर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या फिर न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर। तो इन तीनों को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चालक का प्रतिरोध किससे बढ़ जाता है? चालक का प्रतिरोध किससे बढ़ जाता है? तो ध्यान रखेंगे कि चालक का प्रतिरोध लंबाई में वृद्धि से, तापमान में वृद्धि से और अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में कमी से बढ़ जाता है। ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे इनमें से सभी। नेक्स्ट पॉइंट है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस किसको गर्म करने पर प्राप्त होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस किसको गर्म करने पर प्राप्त होता है? तो देखिए ध्यान रखिएगा, राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जिप्सम। जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है, C A S O four into two H two O. ठीक है, जिप्सम का फॉर्मूला होगा और इसे गर्म किया जाता है तो ये क्या होता है कि इस प्लास्टर ऑफ पेरिस में कन्वर्ट हो जाता है, C A S O four into half H two O होता है, ये ध्यान रखिएगा। कैल्शियम सल्फेट अर्ध हाइड्रेट को हम लोग क्या कहते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जल प्रवाह को मापने की यूनिट क्या है? जल प्रवाह को मापने की यूनिट क्या है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा, जल प्रवाह के मापने की यूनिट क्यूसेक होता है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि जल प्रवाह को मापने की यूनिट क्यूसेक अथवा क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड, ये दो मात्रक आपको याद रखना है, क्यूबिक मीटर प्रति सेकंड भी होता है। अमोनिया का एक गुण कौन सा है? बताइए कि अमोनिया का एक गुण निम्नलिखित में से कौन सा है? क्या होगा राइट आंसर?
तो चलिए हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि सही आंसर क्या होगा कि अमोनिया का एक गुण कौन सा है। तो इसके जलीय विलयन में लाल लिटमस नीला हो जाता है। चलो इसके बारे में हम काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे समझ लेते हैं। देखिए कि अमोनिया एक तीक्ष्ण गंध वाली रंगहीन गैस है, ठीक है, और यह जल में अति विलय होता है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड अमोनिया का क्षारीय जलीय विलयन है, इसलिए यह लाल लिटमस को नीला कर देता है, ठीक है ना। आपको पता है कि अनिल मैंने आपको कई बार याद करा है, अम्ल क्या करता है कि नीले को लाल में करता है, जबकि अमोनिया जो होता है एक क्षारीय जलीय विलयन है और क्षारीय होने की वजह से क्या करते हैं कि लाल को नीला करता है, जबकि अम्ल क्या करता है कि नीले को लाल में करता है। तो क्षार क्या करेगा, लाल को नीले में कन्वर्ट करेगा। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वन है कि ऐसी एक प्रमुख प्रक्रिया कौन सी है जिसके माध्यम से वायुमंडल में ऑक्सीजन वापस आ जाती है। वायुमंडल में ऑक्सीजन वापस आ जाती है। तो आपको पता है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है कि प्रकाश संश्लेषण में पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं और हमें शुद्ध ऑक्सीजन प्रोवाइड कराते हैं। तो ऑक्सीजन वापस आ जाती है वायुमंडल में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा। ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन की किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है। किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है। तो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होती है वो रासायनिक गुण जो कि तय करता है। नेक्स्ट वन की कैंसर के उपचार के लिए बाह्य विकिरण चिकित्सा में किसका उपयोग किया जाता है। कैंसर के उपचार के लिए बाह्य चिकित्सा में किसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी कोबाल्ट 60, ठीक है, कोबाल्ट 60 ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन की चौराहे पर मुड़ते समय साइकिल सवार पर केंद्र की ओर लगता है। तो बताइए केंद्र की ओर क्या लगता है। साइकिल सवार जो है जो चौराहे पर मुड़ते समय उस पर एक बल लगता है, वो कौन सा बल होता है। तो अभिकेंद्रीय बल, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, अभिकेंद्रीय बल। क्लियर। इससे जुड़े कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि अभिकेंद्रीय बल का सूत्र क्या होता है, F बराबर एम वी स्क्वायर, ठीक है, बराबर एम वी स्क्वायर कई बार ये पेपर में पूछा जाता है न्यूमेरिकल के थ्रू भी, ठीक है। और यहाँ पर इस सूत्र में क्या होता है कि F जो है बल है, V वस्तु का वेग, M द्रव्यमान और R जो है घुमावदार पथ की त्रिज्या होती है, ठीक है। गोल घूमते हुए झूले पर बैठे लोग अभिकेंद्रीय बल के कारण बाहर की ओर जो कि चले जाते हैं, और इसके कई और भी उदाहरण होते हैं, तो फिलहाल हम यहाँ पे एक समझ लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब दो केजी वाले द्रव्यमान पर पाँच न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उत्पन्न होने वाला त्वरण कितना होगा। बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल है, जल्दी से कैलकुलेशन करके बताइए। तो देखिए आपको पता है मैंने ऊपर में क्या बताया था कि F बराबर क्या होता है एम ए, ठीक है, जो कि न्यूटन के गति के दूसरे नियम से ये फार्मूला निकलता है। और हम यहाँ पे कह सकते हैं कि न्यूटन दिया गया पाँच, यानी कि जो फोर्स है वो पाँच न्यूटन है, द्रव्यमान दिया गया दो के जी का, और हमसे त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन पूछा रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा कि a बराबर दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तो कुछ लोग यहाँ पे जल्दबाजी में ये गलती मत कर देना कि मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर ना टिक करके मीटर प्रति सेकेंड को टिक कर देना, ऐसा गलती हो जाएगा। इसलिए ऑप्शन ए को टिक करेंगे। ध्यान रखेंगे जो यूनिट होता है बहुत ज़्यादा मैटर करता है।
तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर ऑप्शन ए को टिक करेंगे, करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किसी घड़ी के लोलक की लंबाई बढ़ाए जाने पर क्या होगा? किसी घड़ी के लोलक की लंबाई बढ़ाए जाने पर क्या होगा? तो ध्यान रखिए, अगर उसकी लंबाई को बढ़ा दिया जाता है तो अवधि बढ़ती है और घड़ी पीछे हो जाती है, ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की किसी वस्तु का मोमेंटम यानी कि उसका संवेग 20% घटा दिया जाता है तो काइनेटिक एनर्जी में प्रतिशत कमी कितनी होगी? सिंपल सी भाषा में मैथ्स के थ्रू हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। परसेंटेज को जैसे सॉल्व करते हैं आप लोग, 20% को कमी की जा रही है यानी कि माइनस बीस और माइनस बीस, और दोनों का इसको करेंगे तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस, यानी कि दो दूनी की चार कर सकते हैं, तो कितना हो गया माइनस चालीस और यहाँ पे प्लस चार यानी कि छत्तीस, छत्तीस प्रतिशत की कमी हो जाएगी, है कि नहीं? करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विकास के दौरान मस्तिष्क के कौन से भाग ने आकार में सर्वाधिक वृद्धि की है? सर्वाधिक वृद्धि की है अग्र मस्तिष्क, ऑप्शन ए को टिक करेंगे, अग्र मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन की ग्रंथि जिसमें वृद्धि हार्मोन बनता है, बताइए कि ग्रंथि जिसमें वृद्धि हार्मोन बनता है वो कौन सा है? और वो है हमारा पीयूष ग्रंथि। और मैं आपको बता दूं कि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती है पीयूष ग्रंथि, जिसको हम लोग मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं। और इसका वजन कितना होता है? 0.6 ग्राम, ठीक है, 0.6 ग्राम होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पैराथायराइड द्वारा स्रावित कैल्सीटोनिन किसका संतुलन नियंत्रित करता है? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को 50 क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ इसका पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो स्क्रीन पर पार्ट वन दिख रहा होगा, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। और इसका नेक्स्ट पार्ट हम बहुत जल्द आएंगे। 600 लाइक्स का मैंने जो टारगेट रखा, आप इसको जल्दी से कंप्लीट कर दीजिए ताकि मुझे अच्छा लगे वीडियो को बनाने में। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि मैंने इससे पहले जो मेंस का एग्ज़ाम हुआ था बिहार एसआई का, उसमें मैंने करीब 700 प्लस क्वेश्चंस दिए थे, सिर्फ और सिर्फ Science के काफ़ी अच्छे वाले क्वेश्चंस। अगर आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मात्र दस रुपये में दे करके इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। ज़्यादा अमाउंट नहीं है, बस दस रुपये में पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं तो इसको आप ले सकते हैं, अदरवाइज़ मैं आपको यहाँ पे Science का क्वेश्चन कराऊंगा ही कराऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ हो जाता है कैल्शियम, ध्यान रखिएगा कैल्शियम करेक्ट आंसर है। अब एक क्यूज का क्वेश्चन भी है, आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा कि कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविकी की शाखा को क्या कहते हैं। तो हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.